वेल्कम बाक तु जीवा हेल्थ शोओ में इतनी सारी चीजें मौझूद हैं लेकिन अक्सर हम आलसी होते हैं sorry to say that I agree बहुत सारे लोगों को थोड़ा बुरा भी लगता होगा लेकिन जो सची बात है मैं भी थोड़ा आप जैसा ही हूँ कभी कबार कोई अच्छी चीजें मिलती हैं तो कभी कबार हम सोचते हैं चलो कल कर लेंगे मैं तो खासतोर से मैं कफ प्रकृती का अदमी हूँ तो मैं थोड़ा स्लो चलता हूँ I will do it tomorrow तो ऐसे कफ वाले आप में भी होंगे काफी लोग लेकिन हमें करना क्या है बालों के लिए तो बहुत गजब की चीजें हैं आपकी रिसोई में बहुत चीजें आपकी फ्रिज में दही होता है आप दही से बाल धोईए आप देखिए आपको सिल्की सॉफ्ट बाल बिल्कुल अच्छे मिलेंगे और साथ में डेंडरफ को भी नस्ट करती है और यदि आपको डेंडरफ है बहुत ज़्यादा इची स्कैल्प है जिसकी वज़े से हेर लॉस होता है आपको तो नारिल का तेल ले ले उसमें थोड़ा नीबू का रस मिलाएं उस मिक्षर से बालों की जड़ों में अच्छी तरह से मसाज करें आप देखिए चमतकार होगा इंटरनल वाला भी एक फर्मूला बताता हूँ आपको अगर आपके घर में काले तिल होगे काले तिल में थोड़ा आवला मिलाईए आवले में भ्रंग्राज एक जड़ी बूटी होती है वो मिलाईए और ब्रहमी भी साथ में ले लेजी चार चीजें तो ब्रहमी भ्रंग्राज, आवला और काले तिल ये मिक्षर बना लेजी आप और इस मिक्षर में से एक एक चमज सुबह शाम ताजे पानी से सेवन करना है अगर इतना सारी चीजें आपको मिलने में मुश्किल होती तो केवल आवले का चूरन भी आप सेवन करेंगे उससे भी आपको लाब मिलेगा बाल जब नॉर्मली आपको धोने हो तो किसी से धोएंगे आवला, रीठा, शेकाकाई ये तीनों मिल जाएं तो तीनों को बराबर-बराबर मिला करके मिक्षर बना लेजिए या केवल, शेकाकाई, या रीठा कुछ भी मिले उससे बाल धोईए आप आप देखे कितना अच्छे आपके बाल हो जाएंगे और आपकी जो हेर लॉस की प्रॉब्लम है वो भी धीरे-धीरे-धीरे गायब होनी शुरू हो जाएगी मुलतानी मिट्टी से भी बाल धोई जाते हैं मुलतानी मिट्टी को पानी में भिगो दीजिए सुबह उसको अच्छी तरह से लगाईए लेप करके छोड़िए फिर देखिए आमले को लोहे के बरतन में भिगो करके रखें उसका पेश्ट लगाएं कितनी सारी चीजें कर सकते हैं लेकिन करने से होगा अभी क्या है हम थोड़े आलसी हो गए आजकर तो हम सोचते हैं कि यह एक शैंपू मिल गया मिझे उस पर लिख दिया किसी ने यह एंटी हेर लॉस्ट शैंपू है इसको लगाई है इससे मेरे बाल गिरने रुख जेंगे ऐसे कैसे होगा हमें समझना तो पड़ेगा कि हमारा बाल एक नेचुरल जो है उसकी रूट है वहाँ एक नेचुरल तरह का ओइल है तो ओइलिंग जरूर ही करनी है सब्ता में दो बार तो तेल जरूर लगाना चाहिए बलके रोज भी लगाएं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है तेल जो लगाते हैं उनके बाल हमेशा घने और काले बने रहते हैं तो डॉक्टर साहब इसी के साथ एपिसोड का वक्स समाप्थ हो चला है लेकिन जाते जाते आपसे दर्खास करना चाहूंगी अगर हमारे दर्शकों को आप कोई टिप्स दे सकें देखे मैं बालों के बारे में टिप्स देना चाहूंगा और मैंने बहुत सारी चीज़ें आपको बताई एक ही चीज जो है बहुत महत्पूर्ण है बाल जो है नेचुरली हमारे शरीर का एक अंग है जैसे और अंग है अफकोर्स बाल ब्यूटी के साथ जुड़े हुए है तो इनकी एक एक एक्स्ट्रा केर करना बनता है और जो लोग बालों की केर करते हैं उनके बाल कभी गरते नहीं है यह समझ लीजिए लिख लीजिए उन्हीं लोगों का हेर लॉस होगा जो बालों की कोई केर नहीं करते यह बालों को नश्ट करने के लिए कुछ गलत चीजों का प्रियोप करते हैं So it's like if you take care of your hair your hair will actually be your crowning glory Definitely तो दोस्तों, आज की एपिसोड का वक्त समाप्त हो गया है लेकिन किसी भी वज़े से अगर आपका contact हमसे नहीं बन पाया चिंता मत कीजे We are here at your service आप जोर सकते हैं हमसे आप जोर सकते हैं जीवा आयुरवेद से किसी भी स्वास्त सम्बंधी समस्या के बारे में या जीवा प्रोडक्स के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप 24-7 जीवा आयुरवेद में संपर कर सकते हैं डॉक्टर प्रताप चोहान और उनकी पूरी टीम आपकी मदद करने के लिए किसी भी समय तक पर है आपकी सेहत का नंबर है 0129-4040404 आपकी सेहत की वेब साइट है www.jeeva.com आपकी सेहत की इमेल आईडी है info at jeeva.com तो दोस्तों फिर मिलेंगे जीवा हेल्थ शो के अगले एपिसोड में एक नए विशे के साथ और बहुत सारे आयुरवेदिक उपचार के साथ फिलहाल शिल्पा को दीजे इजासत और हाँ अपना ख्याल रखिये क्योंकि हमें आपकी फिक्र है